नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रजत अग्रवाल है। दोस्तों, हम यहाँ पर आज हॉरिजॉन्टल लाइन के बारे में डिटेल से समझने वाले हैं। तो यहाँ पर होम टैब के अंदर, पैराग्राफ के अंदर हमें यहाँ पर क्लिक करना है BORDER AND SHADING ऑप्शन पे, और यहाँ पर आपको हॉरिजॉन्टल लाइन का ऑप्शन मिलता है। ये हमारा लास्ट पार्ट है, इस पर क्लिक करते हैं। देखिए, क्लिक करने के बाद सबसे पहली चीज़ आपको ये पता होना चाहिए कि हॉरिजॉन्टल लाइन का यूज़ क्या है। तो देखिए, जब भी आप कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं और आप चाहते हैं कि मैं कुछ पैराग्राफ्स को सेपरेटली दिखाऊँ ताकि वो अट्रैक्टिव दिखे, तो यहाँ पर जब आपको सेपरेट करना है अपने पैराग्राफ को, तो वहाँ पर आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन को इनपुट करना पड़ता है। तो इनपुट करने के लिए हम यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन का यूज़ करते हैं। आइए मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है नेचुरल बैलेंस। अब देखिए, नेचुरल बैलेंस के बाद आपको अपना जो पैराग्राफ है वो सेपरेट करना है, तो आपको अपना कर्सर वहाँ लेके जाना है और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन पे क्लिक करके आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। मैं फर्स्ट वाला चूज़ करता हूँ और मैं यहाँ ओके प्रेस करता हूँ। तो देखिए, जैसे ही मैंने ओके प्रेस किया, यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ऑटोमेटिकली लग गई है। इसी तरीके से मैं एक और लगाता हूँ। यहाँ पर मैं सेविंग देम के बाद इनपुट करता हूँ अपना कर्सर, क्योंकि इसके बाद लगाना चाहता हूँ। ओके प्रेस करता हूँ, हॉरिजॉन्टल लाइन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मान लीजिए मैं कुछ एक ड्राइंग यूज़ करता हूँ। मान लीजिए मैं ये यूज़ करता हूँ और ओके प्रेस करता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर एक लाइन इनपुट हो गई है और एक इमेज इनपुट हो गई है। अब यहाँ पर हमने सीख लिया है कि हम कैसे अपनी हॉरिजॉन्टल लाइन को इनपुट कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम सीखते हैं इसमें हम फॉर्मेटिंग क्या-क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने इस लाइन को आपको डबल क्लिक करना है। आइए करते हैं। देखिए, डबल क्लिक जैसे ही आप करते हैं, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है फॉर्मेट horizontal लाइन का। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ हमें मिलती है विड्थ। विड्थ का मतलब होता है चौड़ाई। अब देखिए, ये जो आपकी इमेज है, अगर आप चाहते हैं इसकी विड्थ इंक्रीज़ हो जाए तो आप इसकी विड्थ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप इंक्रीज़ करेंगे पॉइंट्स को तो ये इंक्रीज़ होता रहेगा। इसी तरीके से अगर आप हाइट को भी इंक्रीज़ करना चाहते हैं, हाइट मतलब लंबाई, अगर ये जो इमेज है इसकी हाइट को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप इसे अप या डाउन कर सकते हैं। हाइट छोटी करना चाहते हैं तो लेस करें और हाइट इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो पॉइंट्स को इंक्रीज़ कीजिए। तो यहाँ मैं पॉइंट्स को इंक्रीज़ करता हूँ और मैं यहाँ पर ओके प्रेस करता हूँ। तो देखिए, यहाँ आप देख पा रहे हैं कि हमारी जो इमेज थी वो इंक्रीज़ हो गई है विड्थ। अगर आपको अभी भी कम लग रही है तो आप और ज़्यादा इसे बढ़ा सकते हैं। अब इस पर डबल क्लिक वापस करते हैं। यहाँ पर देखिए विड्थ हमें दी हुई थी इंचीज़ में। अब मेज़र इन के अंदर आप इसे परसेंटेज के थ्रू भी कर सकते हैं, इसे परसेंटेज पे कर दीजिए तो ये परसेंटेज के अकॉर्डिंगली आपको दिखाएगा, आप कुछ भी चेंजेस इसमें कर सकते हैं। अब उसके बाद बात आती है कलर की। तो कलर की यहाँ पर ये हमारी इमेज है, इसलिए हम इसे कलर चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पर अब लाइन वाली जो हमारी जो horizontal लाइन है इस पर डबल क्लिक कीजिए।
डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन मिलता है। आप अपनी horizontal लाइन को कोई भी कलर दे सकते हैं, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको वेरिएंट्स मिलेंगे। मान लीजिए मैं रेड कलर यूज़ करता हूँ और ओके प्रेस करता हूँ, तो देख सकते हैं आप बिल्कुल आसानी से यहाँ पर हमारी horizontal लाइन जो थी उसका जो कलर है वो रेड हो गया है। अब हम आगे बात करते हैं, आगे इस पर डबल क्लिक करते हैं। डबल क्लिक करने के बाद अगला ऑप्शन मिलता है अलाइनमेंट का। तो अलाइनमेंट मैं हमेशा ही बताता हूँ आपको, लेफ्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए जो हमारी अलाइनमेंट है, हमारा जो इमेज है वो लेफ्ट साइड से स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरीके से राइट पे क्लिक करेंगे तो राइट से स्टार्ट हो जाएगा। देखिए राइट पे हो गया हमारा इमेज, और सेंटर करेंगे तो बिल्कुल सेंट्रलाइज्ड हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने हमें horizontal लाइन के अंदर हमने सारी चीज़ें समझ ली है। अब बात आती है पिक्चर के लिए। तो पिक्चर के लिए सबसे पहली चीज़ हमारी यहाँ आती है क्रॉप फ्रॉम। अब क्रॉप का क्या मतलब होता है? देखिए क्रॉप का मतलब है, अब देखिए यहाँ पर आपके पास इमेज आ गई है। अब आप यहाँ पर ऐसा चाहते हैं कि जैसे देखिए ये अपनी हमारी जो इमेज है वो स्टार्ट हो रही है लाइन से। अब आप चाहते हैं कि ये लाइन इरेज हो जाए, राइट। तो इस इरेज, इरेज करने के लिए हमें यहाँ पर क्रॉप का यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमें लेफ़्ट, राइट, टॉप और बॉटम का ऑप्शन मिलता है, यानी राइट लेफ़्ट से कितना करना चाहते हो, राइट से कितना करना चाहते हो क्रॉप, टॉप से कितना करना चाहते हो और बॉटम से। तो यहाँ पर हमें लेफ़्ट से करना है तो हम लेफ़्ट से कर देते हैं, मान लीजिए 4 पॉइंट कर देते हैं, और राइट से भी हम 4 पॉइंट कर देते हैं, 0.4, और टॉप और बॉटम से हमें नहीं करना। हम यहाँ ओके प्रेस करते हैं, आइए करते हैं। देखिए हमारी जो इमेज है वो हमारे उसका जो फर्स्ट जो लाइन थी वो क्रॉप हो चुकी है। इसी तरीके से अगला हमारे पास ऑप्शन आता है इमेज कंट्रोल का। अब देखिए यहाँ पर आपके पास जो इमेज है इसके अंदर जो कलर है आप उसको कलर चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक स्पेसिफिक कलर नहीं मिलता। आइए इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको चार तरह के ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला ऑटोमेटिक है, यानी कि जो कलर पहले से है इनपुट वही आएगा। उसके बाद आता है ग्रे स्केल। ग्रे स्केल का मतलब क्या है, ओके प्रेस करते हैं, ग्रे कलर की इमेज हो जाएगी। ओके करते हैं, देखिए आप देख पा रहे हैं ये ग्रे कलर का हो गया है। इसी तरीके से हम अगले, अगला कलर चूज़ करते हैं जो कि है black and white. Black and white का मतलब ब्लैक एंड वाइट कलर हो जाएगा। देखिए ब्लैक एंड वाइट हो गया। इसी तरीके से हमें एक और ऑप्शन मिलता है जो कि है वॉश आउट। वॉश आउट मतलब कलर फेड होना। तो इसको फेड आउट पे ओके प्रेस करेंगे तो देखिए फेड, फेडेड सा दिख रहा है आपको। तो इस तरीके से आप डिफरेंट कलर यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक दो ऑप्शन और मिलते हैं जो कि है ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट। अब ब्राइटनेस ज़्यादा इंक्रीज़ कर देंगे तो आपको कम दिखेगा, ज़्यादा कम कर देंगे तो बिल्कुल ब्लैक हो जाएगा। तो यहाँ पर मान लीजिए आप ऑटोमेटिक करते हैं इसे और कलर को आप चेंज कर दीजिए, कॉन्ट्रास्ट को चेंज कर दीजिए और ओके प्रेस कर दीजिए, तो वो अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पर दिखाएगा। तो इस तरीके से बिल्कुल आसानी से आप यहाँ पर पिक्चर्स की जो कलर है, उसकी विड्थ है, उसके आप क्रॉप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने horizontal लाइन के बारे में डिटेल से समझ लिया है। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।